नमस्कार दोस्तों, मैं CA Divaker Jagga. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे nft art finance के बारे में, जिसका ट्रेडिंग नेम है nftart। तो दोस्तों ये एक Binance Smart Chain पे बना हुआ कॉइन है। तो दोस्तों इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल बटन प्रेस कर लें ताकि क्रिप्टो से रिलेटेड ऑथेंटिक जानकारी आपको लगातार मिलती रहे। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने Telegram चैनल का लिंक दिया है, वहां से क्लिक करके भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और जहां से भी जानकारी लें दोस्तों, ऑथेंटिक जानकारी लें, क्रिप्टो के बारे में बहुत मिसकंसेप्शन है। तो दोस्तों nft art जो है ये Binance Smart Chain पे बना हुआ है, जिसकी टोटल सप्लाई है 1000 करोड़ करोड़ nft art coin और इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई है 256 करोड़ करोड़ nft art coin. तो दोस्तों अब ये जो 1000 करोड़ और 256 करोड़ का डिफरेंस है, आइडियली ये मार्केट में जो सप्लाई अभी आना है वो बाकी है, यानी कि supply yet to meet hit market होना चाहिए, लेकिन ऐसा है नहीं। उसका कारण क्या है कि ये जो डिफरेंस वाली सप्लाई है इसको बर्न कर दिया गया है, परमानेंटली डेड कर दिया गया है। तो इसका मतलब अब इसका कोई और सप्लाई आना बाकी नहीं है। तो इसका जो मैक्सिमम सप्लाई है वो है 256 करोड़ करोड़ nft art coin. और दोस्तों इसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन में रैंक है वो है 1339, 1339। तो टॉप 1500 में ये आता है। और दोस्तों इसका जो होल्डर काउंट है वो भी बड़ा अच्छा है, 4,48,000 के करीब इसके जो है होल्डर्स हैं। तो दोस्तों अब हम इसके बात करते हैं यूजेस की। तो दोस्तों जैसा कि आपको इसके नाम से पता चल रहा है कि ये एक NFT से रिलेटेड मार्केट प्लेस है। तो इसके बेसिकली डिफरेंट तरह के इन्होंने तीन मार्केट प्लेस बना रखे हैं। सबसे पहला जो मार्केट प्लेस है वो है इनका enter.art। Enter.art जो है ये एक digital art NFT market place है, यानी कि आप डिजिटल आर्ट जो बनाते हो उसका NFT बना के आप इस मार्केट प्लेस पे सेल कर सकते हो। दूसरा जो इसका यूजेज है वो है enter.audio। तो ये एक NFT music platform है। अब इसमें यहाँ आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी एक गाना बना सकते हैं, कोई भी एक धुन बना सकते हैं और उसका आप एक NFT बना के और यहाँ पे उसको सेल कर सकते हैं। ये दोनों मार्केट enter.r और आर्ट और enter.audio दोनों एक्टिव हैं, ये दोनों अभी चल रही हैं। आप चाहें तो इनकी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। तीसरा जो इनका मार्केट प्लेस है वो है enter.x। तो दोस्तों ये जो enter.x है ये एक प्लेटफॉर्म है ऑफ प्लेटफॉर्म्स, यानी कि यहाँ पे आप अपना कोई भी प्लेटफॉर्म बना सकते हैं। यानी कि आपको अगर लगता है कि मैं इस चीज का एक मार्केट प्लेस यहाँ पे बनाऊं और उसमें मैं अच्छा कर सकता हूं, तो ये प्लेटफॉर्म बनाने के लिए आपको यहाँ पे ये स्पेस प्रोवाइड करेंगे और इसके साथ जो भी रेवेन्यू शेयरिंग या जो भी सिस्टम होगा वो अभी जो है अभी क्लियर नहीं हुआ है, because enter.x जो है वो अभी बन रहा है, अभी जो है अंडर डेवलपमेंट है, डेवलपर्स इस पे काम कर रहे हैं, इसको बना रहे हैं। तो दोस्तों मैं इस प्लेटफॉर्म को अगर पर्सनली बताऊं तो एक साल से देख रहा हूं, ये लोग एक साल से इनके जो डेवलपर्स हैं इस पे काम कर रहे हैं। और मैं आपको दोस्तों यहाँ भी बता दूं कि ये अपने ऑल टाइम हाई से 99% डाउन चल रहा है। यानी कि अगर आपने इसमें कभी 100 रुपया लगाया होता बिगनिंग में तो वो उसकी कीमत आज के टाइम में 1 रुपया है। लेकिन दोस्तों इसको यहाँ ये समझना बहुत जरूरी है कि इस तरह के जो प्रोजेक्ट होते हैं उनमें बहुत टाइम लगता है उनको कामयाब होने में, उनको सरफेस पे आने में, उनको सरवाइव करने में, उनको थ्राइव करने में बहुत समय लगता है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, एक साल से मैं इस प्लेटफॉर्म को देख रहा हूँ और लोग इस पे बहुत, इसके जो डेवलपर्स हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन प्राइस वाइज ये टूटता ही चला जा रहा है। तो दोस्तों मैं यहाँ अब आज के टाइम में इसको जो है वेरी रिस्की कैटेगरी में रख रहा हूँ। वो इसलिए रख रहा हूँ कि अगर तो ये प्रोजेक्ट चल जाता है तो इस nft art के प्राइस में बहुत सारी जीरो हैं। अगर ये प्लेटफॉर्म ठीक से चल जाता है, तीनों मार्केट प्लेस जो मैंने आपको बताए हैं वो सही से काम कर जाते हैं, तो ये कई जीरो छोड़ देगा। जी हाँ दोस्तों, ये कई जीरो छोड़ देगा या फिर ये खुद ही जीरो हो जाएगा, या ये खुद ही जीरो हो जाएगा। तो दोस्तों अब आपको डिसाइड करना है कि इस तरह के प्रोजेक्ट में आप कितना रिस्क लेना चाहते हैं। मेरे को ये कॉइन ठीक लगता है, अगर मैं आपको पर्सनली बताऊं तो मैं इसमें इन्वेस्टेड हूं और बहुत मेरा जो है इसमें प्राइस भी कम आ चुका है, but I personally still believe in this project. तो दोस्तों उस हिसाब से आप अपना दिमाग लगाएं, अपनी रिसर्च जरूर करें, किसी के कहने पे पैसे मत लगाएं। आपको अपना रिसर्च कैसे करना है मैंने उसका भी तरीका बता दिया है, उसका भी वीडियो जो है यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने उसका भी जो वीडियो है वो हमारे चैनल पे पड़ा है, आप वहां जाके उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों बने रहो, जुड़े रहो हमारे साथ, लेते रहो क्रिप्टो की लेटेस्ट जानकारी। धन्यवाद।